आज Weekendtadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ पनीर भुर्जी की रेसिपी। पनीर भुर्जी तो आप सब भी अपने अपने घरों में बनाते होंगे। क्या आप सबने कभी ट्राई करी है अमृतसरी स्टाइल पनीर भुर्जी? अगर आपने नहीं करी है तो ये वीडियो आप सबके लिए है। आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ अमृतसरी स्टाइल पनीर भुर्जी की रेसिपी। वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैंने डाल दिया है टू स्पून बटर। बटर जब मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे टू स्पून बेसन और इस बेसन को हमें अच्छे से बटर में ही रोस्ट करना है। अच्छे से हमें इसे रोस्ट करेंगे, हिलाते रहेंगे और साथ में हमने इसमें अभी कोई ऑयल या कोई घी नहीं डाला है। सिर्फ हमने टू बड़े स्पून की हमने इसमें बटर डाला है और बटर में ही हम अच्छे से बेसन को रोस्ट कर लेंगे। तब तक इसको हिलाते रहेंगे जब तक कि जो हमारा बटर है वो बेसन से अलग ना हो जाए और अच्छे सी खुशबू ना आनी स्टार्ट हो जाए। और हिलाते हिलाते हम गैस का फ्लेम थोड़ा स्लो कर देंगे इस टाइम पर, क्योंकि हमारा जो बेसन आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है, तो ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। पर लेकिन टू टू थ्री मिनट्स और हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे ताकि बेसन बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल बारीक कटे हुए दो बड़े साइज़ के प्याज। प्याज को हम अच्छे से बेसन में मिक्स कर लेंगे। सिर्फ टू मिनट्स के लिए ही हम प्याज को हिलाएंगे अच्छे से बेसन के साथ। और टू मिनट्स जैसे ही कंप्लीट होंगे तो हम इसमें डाल देंगे चॉप्ड करे हुए टमाटर फ्रेंड्स। तो मैंने ये दो टमाटर लिए हैं और दो टमाटर को अच्छे से बारीक बारीक कट कर लिया था और साथ ही में टमाटर भी डाल देंगे और साथ में हम इसको हिलाते रहेंगे अच्छे से। और अब प्याज और टमाटर को हमें कम से कम दस मिनट के लिए बेसन के साथ ही रोस्ट करना है, जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। और अच्छे से ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो जाएंगे तो हम उसमें डाल देंगे मसाले। मैंने इसमें डाल दिया है वन स्पून पिसा हुआ धनिया, हाफ स्पून हल्दी, half spoon red chilli powder लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। सारे मसाले डालने के बाद इसको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे, अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे ताकि प्याज, टमाटर, बेसन परफेक्टली रेडी हो जाए। क्योंकि जो अमृतसर में पनीर की भुर्जी बनती है ना फ्रेंड्स, वो बेसन डालकर ही बनती है और जैसे मैं बता रही हूँ ना सेम वैसे ही। तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पनीर। पनीर को हाथों से ही अच्छे से क्रश कर लेंगे तो सारा पनीर हम इसमें डाल देंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेप है जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ, अगर वो नहीं करेंगे तो हमारी पनीर भुर्जी का टेस्ट थोड़ा कम हो जाएगा।
और अमृतसर में पनीर डालने के बाद फाइव मिनट्स के बाद अच्छे से रोस्ट करने के बाद इसमें हम डालेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़। वो क्या है? हम जो हम डेली यूज़ में यूज़ करते हैं, दूध। हाफ कप हम इसमें डाल देंगे दूध और अच्छे से सारी चीज़ों को हम बिल्कुल स्लो गैस फ्लेम पर मिक्सअप करते रहेंगे, रोस्ट करते रहेंगे जब तक कि ये ड्राई ना हो जाए। और जो जो दूध हमने डाला है वो अच्छे से पनीर एब्जॉर्ब ना कर ले तब तक हम इसको हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा ये दिखने में लग रहा है, इतना ही अच्छा ये खाने में भी लगेगा आप सबको। ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी। अब हम हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई करके और गैस को बंद कर देंगे। तो हमारी पनीर भुर्जी अमृतसरी स्टाइल में रेडी है। ऊपर से हम इसमें डालेंगे वन स्पून देसी घी और आप इसको सर्व करें गरम गरम चपाती के साथ या परांठे के साथ, जो भी आपको अच्छा लगता है आप उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching my video friends.